नमस्कार, channel divya के सभी दर्शकों को पापांकुशा एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। आज एकादशी के दिन जिन भक्तों ने भी व्रत धारण किया है वो मेरे साथ channel divya के द्वारा प्रत्येक एकादशी इसी समय एकादशी के व्रत की कथा और महात्म अवश्य रसपान करें। जैसा कि नाम से ही ज्ञात है, पापांकुशा अर्थात जो हमारे पापों पर अंकुश लगा दे, हमारे पापों का समूल नाश कर दे और भगवान के चरणों में प्रीति बढ़ा दे, उसी एकादशी को पापांकुशा एकादशी कहते हैं। धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से प्रश्न किया, हे गोविंद, आप हमें आश्विन शुक्ल पक्ष की एकादशी पापांकुशा एकादशी के व्रत की कथा विस्तार से सुनाइए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे राजन, प्राचीन समय में एक बहेलिया था जिसका नाम था क्रोधन। वो बहुत पापी, अत्याचारी और साथ ही दुष्ट भी था। अनेक ऋषि मुनियों को उसने प्रताड़ित किया, लूटपाट करता था और आने जाने वाले मार्ग में व्यवधान उत्पन्न करता था। मार्ग में आने जाने वालों के वो व्यवधान उत्पन्न करता था, चोरियां करता था, लोगों की हत्याएं करता था, जीव जंतुओं को मारकर खाता था। जब उसके पापों का घड़ा भर गया तब उसको लेने के लिए यमराज ने एक दूत को भेजा। दूत उसे नरक ले जाने के लिए आया। जैसे ही क्रोधन ने दूत को देखा तो मृत्यु के भय से भयभीत हो गया। दूत के पांव पकड़कर रोने लगा, गिड़गिड़ाने लगा और अपने प्राणों की भीख मांगने लगा। दूत ने उसे एक दिन का समय दिया और कहा, मैं अगले दिन फिर आऊंगा, ध्यान रहे तुम्हें नरक अवश्य मिलेगा। मृत्यु के भय से क्रोधन भागता हुआ महर्षि अंगिरा की शरण में आया और अपनी मृत्यु को रोकने का उपाय पूछा। महर्षि अंगिरा ने उससे कहा, हे बहेलिए, तूने अपने जीवन में बड़े पाप किए हैं और उन पापों से मुक्ति का केवल एक ही उपाय है। तुम भगवान विष्णु के व्रतों में श्रेष्ठ एकादशी अर्थात पापांकुशा एकादशी के व्रत को धारण करो, महात्म सुनो, कथा सुनो और पूरे विधि विधान के साथ इस व्रत को तुम करो। मुझे निश्चित ही विश्वास है कि इस व्रत के धारण से तुम्हारे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। क्रोधन वापस अपने घर आया और ऋषि के बताए हुए नियमानुसार उसने एकादशी व्रत को धारण किया।
उस व्रत के कारण, उस व्रत के पुण्य के प्रभाव से क्रोधन के समस्त पाप नष्ट हो गए और भगवान के चरणों में उसकी प्रीति बढ़ गई। अगले दिन जैसे ही यमदूत उसे नरक ले जाने आया, परंतु भगवान विष्णु के दूत वहां पहुंचे और उनसे कहा, इसने एकादशी व्रत को धारण किया है और इस व्रत के प्रभाव से इसे स्वर्ग की प्राप्ति होगी। भगवान नारायण के दूत क्रोधन को स्वर्ग ले गए और वहां भगवान के चरणों में उसको मोक्ष मिल गया। जो भी व्यक्ति एकादशी व्रत को धारण करते हैं, इसकी कथा को सुनते हैं, महात्म को सुनते हैं, यज्ञ तप दान आदि का पुण्य उन्हें मात्र एकादशी के व्रत से प्राप्त हो जाता है। आप सभी दर्शकों को आज पापांकुशा एकादशी के दिन पर हार्दिक शुभकामनाएं। ठाकुर जी आप सभी के जीवन में सदैव मंगल करें। जय श्री राधे।